एक छोटे से गाव में एक बच्चा रहता था, जिसका नाम विक्रम था। विक्रम बहुत ही ब्रेव और साहसी था। वह हमेशा सच की ओर बढ़ता था, चाहे वो कितना भी कठिन हो। एक दिन गाव के पास एक बड़ा भयानत डाइनसौर आया। यह डाइनसौर गाव के पास ही बस गया और लोगों को डराने लगा। विक्रम ने अपनी बहादूरी का प्रदर्शन किया और डाइनसौर के साथ सामना करने का निरने लिया। विक्रम ने गाव के लोगों को साथ में मिलकर एक योजना बनाई और डाइनसूर के साथ युद्ध किया. यह युद्ध बहुत लंबे समय तक चला लेकिन विक्रम ने कभी हाड नहीं माने. अंत में विक्रम ने डाइनसूर को हराया और गाव को मुक्त कर दिया. वह अपनी बहादुरी के लिए सराहा गया और गाव का हीरो बन गया इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि अगर हम अपनी बहादुरी और साहस से समस्याओं का सामना करते हैं तो हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं विक्रम ने हमें यह दिखाया कि डर का कोई स्थान नहीं होता जब हम सच्चे और बहादुर होते हैं